Diabetes क्या है? दोस्तों, diabetes एक chronic और lifestyle बीमारी है। एक बार अगर आपको हो जाए तो आपको उम्र भर इसे मैनेज करना है, चाहे आप लाइफस्टाइल में सुधार लाए, चाहे आप दवाई ले या इंसुलिन ले। लेकिन diabetes आप कब कहेंगे आप diabetes का शिकार है? अगर आपका शुगर लेवल खाली पेट टेस्ट कराते समय 120 mg पर डेसीलीटर के ऊपर अगर जाने लगे और खाने के बाद, जिसे हम लोग पोस्ट मील यानी पीपी कहते हैं, उसका लेवल अगर 150 mg पर डेसीलीटर के ऊपर जाए, यानी आप diabetes से पीड़ित हैं। लेकिन ये शुगर लेवल कब बढ़ता है और क्यों बढ़ता है? दोस्तों, शुगर हमारे शरीर में फ्यूल का काम करता है, शरीर के हर एक कोशिकाओं को ऊर्जा देती है ताकि शरीर अच्छे से काम कर सके। और इस एनर्जी को ले जाने के लिए, यानी ग्लूकोज को शरीर के हर एक कोशिकाओं तक पहुंचाने के लिए इंसुलिन हार्मोन का रोल होता है। अगर आपका बॉडी इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाए या इंसुलिन का पैदावार अगर कम हो जाए तो शरीर में हर एक कोशिकाओं तक अच्छे से ग्लूकोज पहुंच नहीं पाता और शरीर को अच्छे से एनर्जी नहीं मिलती, जिसके वजह से आपके ब्लड में ग्लूकोज लेवल धीरे धीरे करके बढ़ जाते हैं, जिसे हम लोग diabetes कहते हैं या हाई शुगर कहते हैं। लेकिन आपको पता कैसे लगेगा आप diabetes का शिकार है या आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है? तो दोस्तों, इसका शुरुआती सिम्टम बेहद कम होते हैं, जिसके कारण diabetes को साइलेंट किलर भी कहा जाता है। अगर आपका लंबे समय से ब्लड शुगर लेवल ज़्यादा रहेगा तो आपके शरीर के हर एक ऑर्गन को, चाहे वो हार्ट हो, किडनी हो, आँखों की समस्या हो सकती है। इसके अलावा आपको स्ट्रोक, हार्ट अटैक तक हो सकता है। इसीलिए शुगर लेवल को मैनेज करना बेहद ज़रूरी है। लेकिन एक आम आदमी कैसे समझे, कैसे लाइफस्टाइल को सुधार करना है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है? कई बार क्या होता है, कई लोग दवाई तो लेते हैं, फिर भी उसका ब्लड ग्लूकोज लेवल ऊपर की तरफ जाता है और बढ़ जाता है, क्योंकि खान पान गलत होने के कारण चाहे आप जितना भी दवाई ले लें, आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल कम नहीं होगा। इसीलिए खान पान में ध्यान देना बेहद ज़रूरी है। तो एक आम व्यक्ति कैसे ध्यान दे, उसे कैसे पता चलेगा कौन सा चीज़ में ब्लड शुगर लेवल बढ़ेगा या मैनेज होगा? इसीलिए आज का वीडियो में हम लोग 10 ऐसे फूड्स के बारे में बात करेंगे जिसका जीआई वैल्यू ज़्यादा है और diabetes के मरीज को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। इसमें सबसे पहला नंबर पर आता है वाइट राइस यानी सफ़ेद चावल। दोस्तों, सफ़ेद चावल में फाइबर की मात्रा ना के बराबर होती है और इसका जीआई वैल्यू ज़्यादा होने के कारण अगर कोई diabetes का मरीज सफ़ेद चावल लेते हैं तो उसका अचानक ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाएगा। वहीं अगर आप ब्राउन राइस खाते हैं तो इसमें फाइबर की मात्रा होने के कारण ये आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को धीरे धीरे बढ़ाता है, जो diabetes का मरीज ले सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है पफ्ड राइस, जिसे हम लोग मूढ़ी भी कहते हैं। हम लोग मूढ़ी टिफ़िन में या ब्रेकफास्ट में खाते हैं और ये मुखरोचक होता है, खाने में बेहद स्वादिष्ट होते हैं। लेकिन diabetes के मरीज को मूढ़ी खाने से पहले ज़रूर एक बार सोचना चाहिए, क्योंकि मूढ़ी दिखने में हल्का फुल्का आहार तो लगता है, लेकिन इसका जीआई वैल्यू ज़्यादा है और ये सिंपल कार्बोहाइड्रेट के कैटेगरी में आते हैं, जिसके कारण आपका ब्लड शुगर लेवल को अचानक बढ़ा सकता है। तीसरे नंबर पर आता है रिफाइंड फ्लोर। जी हाँ दोस्तों, गेहूं से रिफाइंड फ्लोर तो बनते हैं, लेकिन प्रोसेसिंग के दौरान या पॉलिशिंग के दौरान इसके अंदर की जो न्यूट्रिशन है वो ख़त्म हो जाती है। इसमें फाइबर ना के बराबर होते हैं। रिफाइंड फ्लोर का इस्तेमाल ज़्यादातर फास्ट फूड, जंक फूड ये सब में इस्तेमाल होते हैं। अगर आप diabetes के मरीज़ हैं और आप रिफाइंड फ्लोर अगर लेंगे, चाहे आप फास्ट फूड लेते हैं या जंक फूड लेते हैं, तो आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ेगा। साथ ही इसमें फैट होने के कारण आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी बढ़ाता है। इसीलिए आप रिफाइंड फ्लोर से बना कोई भी सामान ना खाए। चौथे नंबर पर आता है जगारी। जी हाँ दोस्तों, जिसे हम लोग गुड़ कहते हैं। हम लोग सोचते हैं चीनी से गुड़ तो अच्छा है। दोस्तों अच्छा तो है, लेकिन बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि ग्लूकोज का ग्लाइसेमिक इंडेक्स जहाँ 100 होता है वहीं गुड़ का लगभग अट्ठानबे होता है, यानी गुड़ में लगभग अट्ठानबे प्रतिशत ग्लूकोज ही होते हैं। अगर आप गुड़ खाएंगे और आप diabetes का अगर मरीज है तो आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल अचानक बढ़ जाएगा। पाँचवें नंबर पर आता है इडली। दोस्तों ये साउथ इंडियन डिश है, लेकिन आज पूरे भारत में लोग इडली खाना पसंद करते हैं। इडली चावल से ही बनता है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा तो होती ही है, साथ ही फार्मेंटेशन के दौरान इसका जीआई वैल्यू भी बढ़ जाता है। अगर आप diabetes के मरीज़ हैं तो आपको इडली लेने से पहले एक बार ज़रूर सोचनी चाहिए, क्योंकि ये भी आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाएगा। छठे नंबर पर आता है पोटैटो। जी हाँ दोस्तों, जिसे हम लोग आलू कहते हैं। आलू का अगर ऐसे आप लेंगे तो इसमें स्टार्च की मात्रा यानी कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आप आलू को किसी सब्जी के साथ यानी दूसरे सब्जी के साथ मिक्स वेज बनाकर खाएंगे और फाइबर थोड़ा ऐड कर देंगे तो आपको कम नुकसान पहुंचाएगा। तो diabetes के मरीज़ को भी आलू लेने से पहले ज़रूर एक बार सोचनी चाहिए, ये भी आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाने का काम करता है। नंबर सात, मीठा फल। दोस्तों फल का नाम आते ही हम लोग सोचते हैं बहुत हेल्दी है, किसी भी बीमारी में आप फल खा सकते हैं, लेकिन diabetes के मरीज को मीठा फल खाने से पहले एक बार ज़रूर सोचनी चाहिए। कुछ ऐसे फल होते हैं जैसे कि मैंगो, चीकू, लीची, खजूर, इसका जीआई वैल्यू लगभग सत्तर के ऊपर है और ब्लड शुगर का मरीज को यानी diabetes का मरीज को ये और भी ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। इसीलिए diabetes के मरीज को फल खाने से पहले कोई भी अगर ज़्यादा मीठा फल हो तो कम से कम ले या तो ना ले। आठवें नंबर पर आता है फ्रूट जूस। अगर आप किसी फ्रेश फ्रूट का जूस निकाल कर पीते हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप बाहर का किसी पैकेजिंग जूस पीते हैं, क्योंकि आप जानकर हैरान हो जाएंगे, एक गिलास पैकेजिंग जूस पर लगभग सात से आठ चम्मच शुगर होते हैं। अगर आप diabetes का मरीज़ है तो आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ाने के साथ साथ ये आपका वजन को भी बढ़ाता है, इसीलिए आप पैकेजिंग जूस का बिल्कुल सेवन ना करें। नौवें नंबर पर आता है डीप फ्राई स्नैक्स। कोई भी स्नैक्स हो, चाहे वो चिप्स हो, समोसा हो, कचौड़ी हो, आमतौर पर हम लोग शाम में चाय के साथ लेते हैं। अगर आप diabetes का मरीज़ है तो आप कोई भी किसी भी तरह का डीप फ्राई स्नैक्स बिल्कुल ना लें, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट के साथ साथ अनहेल्दी फैट भी आते हैं, तो आपका ब्लड शुगर लेवल तो बढ़ाएगा, साथ ही आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी बढ़ाने का काम करेगा।
इसीलिए डीप फ्राई कोई भी सामान लेने से पहले एक बार ज़रूर सोचे। और अंत में आता है मिठाई। Diabetes के मरीजों को इस चीज़ को लेकर बहुत सारा दिक्कत होता है। किसी किसी diabetes के मरीज को मीठा खाने का क्रेविंग होते हैं और वो चोरी छुपे मिठाई खा लेते हैं। मिठाई का जीआई वैल्यू लगभग 100 के बराबर होता है। अगर आप diabetes का मरीज है और आप मीठा खा लेते हैं तो आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल अचानक बढ़ जाएगा और मीठा diabetes के मरीज के लिए जहर का काम करता है। अगर आप ओकेशनली थोड़ा बहुत खा लेते हैं तो ठीक है, लेकिन आप ज़्यादा बिल्कुल ना लें। तो इन सब फूड्स को लेने से पहले diabetes के मरीज को ज़रूर सोच विचार करनी चाहिए। लेकिन एक आम diabetes का मरीज को कैसे पता लगेगा किस फूड्स का जीआई वैल्यू कितना है और किसका ज़्यादा है किसका कम है? दोस्तों, आमतौर पर कोई भी सामान अगर आप मुंह में देते हैं और वो थोड़ा सा भी मीठा लगता है, यानी उसका जीआई वैल्यू ज़्यादा है। अगर किसी फूड्स का जीआई वैल्यू 50 के नीचे होता है तो diabetes का मरीज़ उसे ले सकते हैं। जहां 50 के ऊपर जाएगा तो diabetes के मरीज़ को लेने से पहले एक बार ज़रूर ध्यान देना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर आप ज़्यादा लेंगे तो आप जितना भी दवाई खाएंगे फिर भी आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आज के लिए यहीं तक, धन्यवाद।